अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूँ आपके साथ रेणु तिवारी। फरवरी के आने के साथ ही सर्दियों ने जोर पकड़ना शुरू कर दिया है। इन दिनों देश के उत्तरी इलाकों में भारी बर्फबारी देखी जा रही है, जहां पर्वतीय इलाकों में हो रही बर्फबारी पर्यटकों को अपनी ओर खींच रही है, तो वहीं इसके कारण कई जगहों पर स्थानीय लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में दो दिन से भारी बर्फबारी देखने को मिल रही है, जिस वजह से यहां दैनिक जीवन काफी ज्यादा अस्त-व्यस्त हो गया है। सड़कों पर बर्फ की काफी ज्यादा मोटी परत जमने के कारण यातायात पूरी तरह से ठप हो गया है। साथ ही पीने के पानी को लेकर भी आम जनजीवन काफी ज्यादा प्रभावित हुआ है। इसका सबसे बुरा असर लाहुल स्पीति पर और किन्नौर पर पड़ा हुआ है और बहुत ज़्यादा यहाँ पर बर्फबारी हुई है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में 4 फरवरी की सुबह इस साल की सबसे पहली बर्फबारी हुई। बृहस्पतिवार सुबह शिमला, कुफरी, केलोंग, कल्पा और राज्य के ऊंचाई वाले कई इलाकों में बर्फबारी हुई और अंतिम रिपोर्ट मिलने तक बर्फबारी चल रही थी। मौसम विभाग ने मध्यम और ऊंचे पर्वतीय इलाकों में बर्फबारी का पूर्वानुमान लगाते हुए 4 फरवरी के लिए राज्य में आंधी और गरज के साथ बारिश की आशंका जताई थी और येलो अलर्ट जारी किया था। मौसम कार्यालय ने खराब मौसम के बारे में लोगों को सतर्क करने के लिए येलो अलर्ट जारी किया था। मौसम चेतावनी में येलो अलर्ट सबसे कम श्रेणी वाले खतरे में आता है और इससे कुछ दिनों के लिए खराब मौसम का आशंका के संकेत दिए जाते हैं।
हिमाचल प्रदेश के शिमला, कुफरी, मनाली, डलहौजी और नारकंडा समेत पर्यटन स्थलों पर गुरुवार को ताज़ा बर्फबारी हुई। मौसम विभाग ने यह जानकारी दी है। शिमला स्थित मौसम विज्ञान विभाग के निदेशक मनमोहन सिंह ने कहा कि गुरुवार को ज्यादातर स्थानों पर बर्फबारी हुई। उन्होंने बताया कि शिमला जिले के ज्यादातर हिस्सों में 5 फरवरी को हल्की बर्फबारी हुई। शिमला सिटी, खड़ा पत्थर, नारकंडा, कुफरी और उसके ऊपरी इलाके, मंडी, कुल्लू, कांगड़ा, सोलन, सिरमौर, चंबा और कांगड़ा जिलों में बर्फबारी हुई है। शिमला सिटी में गुरुवार को 2021 की पहली बर्फबारी हुई। अधिकारियों ने कहा कि राज्य में तापमान कई डिग्री नीचे चला गया और बर्फबारी के कारण कई सड़कें बंद हो गई। सिंह ने कहा कि लाहौल और स्पीति के प्रशासनिक केंद्र केलोंग में पारा शून्य से 6.3 डिग्री सेल्सियस नीचे चला गया और यह राज्य में सबसे ठंडा स्थान रहा।
शिमला में हुई बर्फबारी से सर्कुलर रोड सहित सभी सड़कों पर वाहनों की आवाजाही पूरी तरह ठप है। कालका शिमला हेरिटेज रेलवे ट्रैक पर आने वाली ट्रेन अभी ट्रैक पर बर्फ जमा होने के कारण नहीं चल पा रही है। राजधानी शिमला का ऊपरी शिमला, चंडीगढ़, दिल्ली, मंडी, बिलासपुर, हमीरपुर, धर्मशाला से सड़क संपर्क पूरी तरह कटा हुआ है। शहर में लोगों को दूध और ब्रेड की सप्लाई नहीं मिल पाई है। बाहरी राज्यों से आए पर्यटक खाने को लेकर ढाबों की तलाश में इधर उधर घूमते नजर आए, जिसके कारण उन्हें काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। बर्फबारी के बाद कॉलेज खोलने की तैयारी भी प्रभावित होगी। कॉलेजों में 8 फरवरी से कक्षाएँ शुरू होनी है। राजधानी शिमला में कई क्षेत्रों में ब्लैकआउट है। आधे शहर में 24 घंटे से बिजली नहीं है। बोर्ड के कर्मचारी बिजली बहाल करने में जुटे हैं।
तो जैसा कि आपने तस्वीरों में देखा कि शिमला और उसके आसपास इलाकों में बहुत ज़्यादा बर्फबारी हो रही है। ये बर्फबारी आज और कल तक होने का अनुमान लगाया गया है। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ। नमस्कार।